यह कहानी है, दो बच्चोmes की, जो एक गाउन में रहते थैं उन में से 1 6 साल का था और 1 10 साल का दोनों बहुत अच्छे दोस्तें, बिल्कुल छोले के जय और विरू जैसे दोनों हमेशा साथ साथ रहते, साथ साथ खेलते, साथ साथ खाते पीते, साथ साथ नाते दोते, नहीं दोते नहीं, यह थोड़ा जादा हो गया तो एक दिन, वो दोनों गाउं से थोड़ा दूर निकल गए और खेलते खेलते उनमें से जो बड़ा बच्चा था, दस साल वाला, वो एक भूए में गिर गया, गिर गया और जोर जो उसे चीखने चिताने लग जया, तुझ उसको तैरना नहीं आता था, अब जो दूसरा बच्चा था, छोटा था, छे साल का, उसने अपने आस पास में और उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं दिखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी मंदी हुई थी, उसने एक सेकंड भी बेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैट गया, औ तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्को बचा नहीं दिखा, जब तक वो बाद नहीं दिखा, अब यहां तक तो ठीक था, यहां तक तो एक आनी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या, कि जैसे ही ये दो बच्चे, जब दोनों एक हो गए, जब बाहर आए और आकर क लेकिन मज़े की बात है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया, बाकी गाउं वालों को बताया, तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउं वालों ने, और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे, क्योंकि उ अब रहीम चाचा कहते थे, उस गाउं के, सबसे समझदार मुजर्गों में से एक, और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी, कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं, और फिस सा उसने रसी को खीचा और अपने दोस्त को बचा लिया, तो आपको पता तो है उसने कैसे किया, बच्चा बदा तो रहा है, इसमें मैं क्या बता हूँ, तो सारे गाउंवाले उनकी शकल देख रहे हैं, फिर कुछ देर बाद वो बोले, कि सवाल ये नहीं है, कि वो छोटा सा उस बच्चे ने ये किया, उस टाइम पे, उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था, उस बच्चे को ये बताने वाला, कि तू ये नहीं कर सकता। कुछ भी नहीं, को कुछ भी नहीं!